Hello friends, welcome to my channel. तो वीडियो में bpsc teacher के वैकेंसी के बारे में बात करने वाले हैं। तो यहाँ पर जैसे कि आप लोग देख रहे हैं स्क्रीन में बीएड कैंडिडेट्स को फिलहाल राहत नहीं, मामला दूसरी बेंच में ट्रांसफर। तो यहाँ पर देख सकते हो कि फिलहाल जो बीएड कैंडिडेट जो है, जो बीपीएससी स्कूल टीचर का जो फॉर्म आया हुआ आप लोग का, उसमें फिलहाल यहाँ पर जो आप लोग का रिजल्ट जारी नहीं किया गया। तो यहाँ पर जो सुप्रीम कोर्ट में जो मामला चल गया था उसके बाद देखिए यहाँ पर जो है आज यहाँ फैसला आना था, लेकिन यहाँ जो दूसरी बेंच में इसको फिलहाल जो ट्रांसफर कर दिया गया। यहाँ पर देख सकते हो बिहार सरकार ने एससी से एसएलपी वापस लिए बदलाव के साथ दूसरी याचिका दायर करेगी। तो यहाँ पर देख सकते हो जो न्यूज़ निकल कर आया हुआ है, यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट में आज बिहार के बीएड पास अभ्यर्थियों को लेकर सुनवाई हुई एंड बीएड कैंडिडेट्स को फिलहाल राहत नहीं है। सबसे इंपॉर्टेंट है कि आप लोगों को फिलहाल यहाँ पर कोई राहत नहीं है। उसके बाद यहाँ पर देख सकते हो सुप्रीम कोर्ट ने मामले के दूसरी बेंच में ट्रांसफ़र कर दिया है। आपका जो यहाँ पर बीएड के रिगार्डिंग जो यहाँ पर मैटर था, इसको जो फिलहाल जो है, जो यहाँ पर मामला था उसको जो सुप्रीम कोर्ट जो है दूसरी बेंच में फिलहाल जो ट्रांसफ़र कर दिया गया यहाँ पर। उसके बाद देख सकते हो इधर बिहार सरकार ने एसएलपी वापस ले ली है और बदलाव के साथ दूसरी याचिका दायर की। यहाँ पर जो है बिहार सरकार जो एसएलपी जो है इसको वापस ले लिया गया है। एंड उसके बाद देख सकते हो कि यहाँ लिखा हुआ है कि बदलाव के साथ दूसरी याचिका दायर करेगी। अभी इसको बदलाव के साथ जो है यहाँ पर दूसरी याचिका को दायर करेगी। बता दें कि क्लास एक से पाँच तक के शिक्षकों की नियुक्ति में बीएड अभ्यर्थियों को शामिल किए जाने को लेकर सरकार ने सुप्रीम कोर्ट में जो एसएलपी दायर की थी, बीपीएससी ने सिर्फ डीएलएड पास उम्मीदवारों को रिजल्ट जारी करने का निर्णय लिया। जैसे कि आप लोग पता है कि सिर्फ डीएलएड कैंडिडेट्स का ही रिजल्ट यहाँ पर जारी करने का जो बात आप लोगों को बताया गया बीपीएससी की तरफ से, जो बीएड कैंडिडेट्स हैं उनको यहाँ पर जो रिजल्ट जारी नहीं हो रहा है। इसी को लेकर सुप्रीम कोर्ट में आप लोग का मामला चल गया था, लेकिन वहाँ फिलहाल जो है आप लोग का जो है वहाँ पर दूसरी बेंच में इसको ट्रांसफ़र कर दिया गया जो मामला आप लोग का था वहाँ पर। उसके बाद देख सकते हो बिहार सरकार ने 25 सितंबर को सुप्रीम कोर्ट में एसएलपी दायर की थी। इस मामले में justice A justice A S Bopanna और जस्टिस एम एम सुंदरेश की बेंच में सुनवाई हुई। बता दें कि बिहार में एक लाख सत्तर हज़ार चार सौ इकसठ शिक्षकों की नियुक्ति होनी है, जिसमें करीब अस्सी हज़ार प्राइमरी स्कूल के टीचर हैं। तो सबसे इंपॉर्टेंट आप लोग का यहाँ फिलहाल कि अभी फ़िलहाल जो और आप लोग को वेट करना पड़ेगा, यहाँ आपको अभी आप लोग का रिजल्ट आया हुआ नहीं कि कब तक सुनवाई जो यहाँ पर कंफर्म होगा एंड आप लोग का कब यहाँ पर जो है एक गुड न्यूज़ मिलेगा कि आप लोग को अब यहाँ पर रिजल्ट जारी होगा या फिर नहीं होगा। ठीक है, तो फिलहाल यहाँ पर देख सकते हो कि जो बिहार जो है आप लोग का जो स्कूल टीचर का जो वैकेंसी आया उसमें जो बिहार बीएड कैंडिडेट्स को जो है फिलहाल कोई राहत नहीं मिला है और जो मामला था आप लोग को फिलहाल जो है दूसरा बेंच में यहाँ पर जो है ट्रांसफ़र कर दिया गया है। ठीक है, तो कोई अपडेट आप लोग का यहाँ पर रिजल्ट के रिगार्डिंग या फिर कोई भी अपडेट आता है आप लोग का बीपीएससी स्कूल टीचर के रिगार्डिंग मैं आप लोग को इन्फॉर्म कर दूंगा। तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो पसंद वीडियो को लाइक भी कर लीजिएगा। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ नई अपडेट का। Thank you.